क्या ब्रॉक लैश्ट में होने वाले लाइव इवेंट में लैश्ट के खिलाफ हार जाएंगे अपनी चैंपिंशिप चैंपियन वर्शी चैंपियन क्या हो जाएगा कैंसर दरौक की रिटर्न पर आई ब्रैंड अपडेट और एजे स्टाल्स ने फिर से रिसेंगे डिवली क आज की वीडियो काफी धासू होने वाली और जैसे कि मैं आपको वीडियो की शुरुवात में बिताया इसके अंदर दोस्तों हम ये सब टॉपिक्स कवर करने के साथ साथ दोस्तों कई कि इंपोर्टेंट निउस जो कि दोस्तों जैसे की कोड़ी रोड से जुड़ी भी है हम कवर करने वाले हैं आँद में दोस्तों हम बात करेंगे क्या चैंपिन वर्शी चैंपियर कैंसल होने वाला है क्या जो हमारे बॉबी लैशली है वो MSG में Lassner को हराने वाले हैं लेकि कर सकते हैं हमारे रेटीडा सूपरस्टार एज को उन्होंने डवली को फिर से री साइन कर लिया है तो एजे स्टाइल्स का दोस्तो जो कॉंट्रेक्ट था वो इस साल ख़तम होने वाला था अगर दोस्तो एक ख़तम होता तो हो सकता था कि एजे स्टाइल्स के सामने एड़ी वाले एक बड़िया कॉंट्रेक्ट रख दे और वो एडवली में चले जाते लेकिन गाइज डवली वालो ने इस चीज़ को भाप लिया और आज उन्हें फिर से अपने कॉंट्रेक्ट में बांध लिया उन्हें तीन मिलियन अमरीकी डॉलर पर एयर के हिसाब सी दिये जा पर रिपोर्ट्स दोस्तों एजे स्टाइल्स ने ये मल्टी एयर डील जो है वो खुशी-खुशी साइन कर ली है अब एजे स्टाइल्स अगले तीन से चार साल तक डवली के साथ ही रहने वाले हैं जिसका मतलब साफ है दोस्तों की डवली फिनॉमिनल बनी रहेगी चलते ह दोस्तों इस एगली नीजो जो आच की हमारी जुड़ी भी है वो जुड़ी हुई है बिल गोलबग जिनुन ने बताया है कि उनके स्पियर में और रोमर रेंस के स्पियर में क्या फर्क है आले में दोस्तों गोलबग का इंटर्वीव हुआ एज विए और लो गोलबग अब लोग जब स्पीर को देखते हैं, तो पूछते हैं कि ये सबसे बढ़िया कौन मारता है, तो मेरा नाम आता है सामने, तो मुझे अच्छा लगता है, और मैं बताना चाहूंगा इसमें एक बड़ा अंतर है, गोलबग ने दो उस्तों काफी मज़ेदार चीज बताई, उन्हें तो कंदे से मारते हैं, लेकिन जिस पर उन्हें ज़ादा गुसा आता है, उसे वो अपने सर से मारते हैं, सर दे मारते हैं उसकी चैस्ट पर और कोशिश करते हैं कि होस्पिटल पहुंचे, तो गोलबग ने दोस्तों काफी बड़ी चीज यहां रिवील की है, चलते हैं, इससे अगली न्यूस के ऊपर, इससे अगली न्यूस जो आज के मारी जुड़ी भी है दोस्तों, वह जुड़ी है अब बने WWE के हर्दिक पंडिया से, तो कल दोसे एक बंदा काफिदा ट्रेंड हुआ है, जिसका नाम है दोसों कार्मिलो, कार्मिलो दोसे NXT के सुपरस् की वज़ा से मैं ट्रेंड हो रहा हूँ, इंडिया में मच लव, यानि के काफिदा खुश है, इंडिया में दोस्तों, इने कहा जा रहा है, हर्दिक पंडिया 2.0, चलते हैं इससे अगली न्यूस के ऊपर, इससे अगली न्यूस जवाज के मारी जुड़ी होई है, ब्रामा बूल, दरॉक से ये तो काफी इंपॉर्टेंट न्यूस है, इससे सुनना दोस्तों, बहुत जरूरी है, दरसल, दरॉक का दोस्तों, अगले साल का जो मैच है, जो की रोमर्ट रेंस के खिलाफ होना है, वो कैंसल हो सकता है, जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना, डे मैलजर के माँने, तो जो डवान vents johnson, नेक्सि येर काफा तया बजाफ पाई रहने वाले है, दरसल दोस्तों, उनकी कंपनी है, जो की नहोंने विंस मिकनेन से खरीद लिया है, दरॉक के पास एक कंपनी है, नेक्सि येर दोस्तों की फिर से आने वाली है, फिर से दोस्तों, और यहाँ जो दरॉक है इसे एड़टाइस करेंगे ऐसे में मिड रेसल मीनिया या फिर कहले जिए रेसल मीनिया सीजन के मिड़ में दोस्तों जो दरॉक है वो शायद सही डबलेवली को जॉइन कर पाए और यहाँ बताया जारा है कि अब यह जो मैच है यह कैंसल हो सकता है हा जो कि काफे वड़े एक्सपेट हैं उनका माना तो यह भी है यह दरॉक इस एर की रिसल मीनिया में भी आ सकते हैं तो अगर दोस्तों दरॉक को आना हुआ तो वो आएंगे लेकिन हां नेक्स्ट यर दोस्तों उनका फिफ्टी फिफ्टी हो गया अब देखते हैं आगे क्या जो कि गाई रॉक्स्टार्स पर्डी के नाम से लड़ा करते हैं इंपेक्ट वेस्लिंग में उन्हें अभी से कुछ समय वेले वालों ने निकाल दिया था लेकिन बीतेकल कुछ ऐसा हुआ कि आज मुंसे पूछे ना ड्रेक मैवरी को डवली वालों फिर से रिसाइन कर लिय तो अच्छा वाँ दोस्तों ड्रेक के साथ ड्रीटमेंट किया क्योंकि ड्रेक की एज भी 240 के लगबग हो चुकी है अब ऐसे में दोस्तों अगर वो रिसल नहीं कर पा रहे हैं या फिर दोस्तों उन्हें रेसलिंग करने को नहीं दी जारी है तो अच्छा ही है कि किसी भी अगली निवस्तों अगली नीजवाज के मारे चुड़ी विया है वह जुड़ी है रिटायर हो जाते हैं रिसलिंग से अन्डरेकर दोस्तों एक ऐसे सूपरस्टार है जिन्होंने 1990 से लेकर 2020 तक WB को अपना 100% दिया है और इस साल 200 इंडक्ट हुच के हैं हाले में दोसर बुली रे ने ये चीज़ कही कि अगर इंडक्शन हो रही है तो उसमें सिरफ और सिरफ एक बंदा इंडक्ट होना चाहिए जो कि है अंडर्टेकर फैंस का भी यही मानना है बुली रे ने 200 बॉस्टेड ओपन रेडियो में इसका रीजन भी दिया वो ये चीज़ बोले कि देखो जो अंडर्टेकर है वो अपनी क्लास में सबसे अलग है वो बंदा सर्व शक्ती शाली सर्व शक्ती मान रहा एक समय पर WB के अंदर किया जाए वो इकलौते होने चाहिए जो कि इस बारी इंडक्ट हो बाकी किसी को भी इंडक्ट नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि अंडर्टेकर एक अलगी लेवल पर है अब यहां दोस्तों मैं भी यही चाहता हूँ आप क्या चीज़ चाहते हैं बताये जो चलते हैं इससे अगली ऊपर इससे अगली ऊपर आच के मारी सेग्लाास्ट नीउस भी है दोस्तों वर्ट जोडि हुई है कोडी रोड से तो गाईज कोडी रोड तो वैं डबल डबल के अंदर आने वारे हैं क्योंकि guys, हाली में उन्हों AEW को छोड़ा है ऐसे में fans को लगा, चायाद वो retire हो जाए लेकिन अब उन्हों उन्हों चीज़ डिलीट कर दिया है प्लस दोस्तों दूसरी चीज़ क्या है दूसरी चीज़ ये है कि जो Cody Rhodes है, वो हमें probably Wrestlemania का पार्ट होते वे नजर आ सकते है और कल दोस्तों Monday Night Raw में उन्हें mention किया गया दरसल डबली ने दोस्तों tweet किये raw से जुड़े वे, जहाँ उन्होंने dashing word का, साथी साथ उनका जो theme music है उस word का use कि अपने tweets में जहाँ दोस्तों ये चीज़ टीज़ करे थे कि दम इसके वो हो सकते हैं टैक्निम पार्टनर लेकिन वो लोगन पॉल निकले हैं, अगर दोस्तों जो हमारे कोडी है, वो रिसलमेनी का पार्ट हो रहे हैं, तो मुझे क्या लगता है वो डेमिन प्रिस्ट के अपोनेंट हो सकते हैं, फिन बैलर के बाद चलते हैं दोस्तों आज के अपनी मेन खबर के उपर, गाइस मेन खबर जो आज की हमारी जुड़ी हुई है वो जुड़ी हुई है दोस्तों हमारे अपने ब्रॉक लैशनर के टाइटल लूज करने से तो गाइस, ब्रॉक लैशनर जो है वो फाइट देने वाले हैं पांच मार्च को MSG हमारा दोस मैडिसन स्कॉयर गार्डन एरीना जो है ब्रॉक लैशनर की नाम की चैन लगाएगा और शाम ब्रॉक लैशनर बॉबी लैशनर को फेस कर सकते हैं रॉब में हम लोगों ने देखा पॉल हैमन ने इस चीज की ज़ान कर दी पॉल हैमन ने चीज कही कि तू जो है वो दोनों टाइटल घर ले जा सकता है तब जब तू एक को ढंक से डिफेंड कर पाए तेरा मैच मुस्ट प्रबैबली लैशनर के एक लाफ हो सकता है पांच मार्च को लेकिन वो तभी प्योसी वाल है जब लैशनर क्लियर हो पाया अगर लैशनर क्लियर नहीं हो पाया तो टेंचन नहीं ले अपुन है और वो तेरी वहां बुरी हालत करवा सकता है कुल मिलाकर दोस्तों उनका यह मतलब था और आपको बताना चाहूंगा इससे पहले यह चीज़ भी कही थी कि वो कुछ बड़ा करेंगे लाइव इवेंट्स में और उस वक्त तो दोस्तों लैशनर के साथ ही थे कुल मिलाकर दोस्तों पॉल हैमन का काफी बड़ा रोल यहां रहने वाला एस पर रिपोर्ट्स पर आपको बताना चाहूंगा कि इसके अंदर जो हमारे लैस्ट नर्यों टाइटल लूज नहीं करेंगे जिए आपने बिल्कुल सही सुना चैंपिन वर्शी चैंपिन दोस्त करेगा प्लस आपको बताना चाहूंगा जो यह लाइव इवेंटेज डबलवली का यह नहीं आएगा टेलीविजन के ओपर है टेलीकास नहीं होने वाला और इसलिए दोस्तों पॉल हमन ने इसे मेंशन किया ताफी जाज-जादा टिकर्स की बिक्री हो प्लस आपको बताना लेशनर जो है वो चैंपियन बने रहेंगे और कोई बी चांस नहीं है दोस्तों की टाइट लूस करें आप दोस्तों देख भी सकते हैं स्क्रीन शाट में क्या कुछ लिखा है रिपोर्ट भी क्या कुछ लिखा है ब्रॉक लेशनर दोस्तों ऐसे फुल टाइमर दिखने वा वीडियो पतन दाई वीडियो को लाइक एंड श्यर्जों की जेगा आसत के लितना ही ठानेवाद शबाख है